वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरण सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहें जो की top 5 minute questions हम लोग solve कर रहें हैं बहुत जल्दी ये solve होने वाले इससे पहले science को complete कर चुके हैं आगे हम लोग job office subject start करेंगे इसी तरह एक एक करके आप सारे subject को मेरे साथ practice कर सकते हैं daily हम लोग 15 to 20 questions solve करने की कोशिश करते हैं वी the explanation अगर आप इस channel पर new हैं तो रात को 9 बज़े daily मेरे साथ आप practice कर सकते हैं और दोपर एक बज़े वाली class में आप जिये section cover कर सकते हैं अगर आप paid course join करना चाहते हैं क्योंकि आपको पता है ये जो channel है वो study for civil services का ही पार्ट है तो आप google play store पर जा करके study for civil services का app download कीजिए जो भी course आप purchase करना चाहते हैं वहाँ पर आप ग्यांसर coupon code apply करेंगे और 20% flat 20% off मिल जाएगा आपको तुरंत आपके course पे इसके साथ साथ और भी नए courses और भी नई जानकारिया जो हैं वो आपको app पर ही मिलती रहेंगी तो app को ज़रूर download करने आपके लिए काफी helpful रहेगा इसके साथ साथ आप अधर कोई course जोईन करना चाहते हैं तो आप इन पर वाटसप ये जो नंबर दियेगे इन पर वाटसप ये call करके जानकारी ले सकते हैं चलिए आज के प्रशनों को स्टार्ट करते हैं वितायों के अधरक्ष और सदस्यों की नियुकती भारत के राष्ट पती द्वारा की जाती है इस प्रशन का उत्तर देना है नीचे दिये गए कूट के अनुसार और ये सारे options आपके सामनी लिखे हुए हैं इनको देख करके सही उत्तर का चैन कीजे इसका सही उत्तर हो जागा option D कथन गलत है किन्तु कारण सही दिया गया है वितायों के अधरक्ष और सदस्यों की योगिता का निर्धारण संसत द्वारा किया जाता है ना कि राष्ट पती के द्वारा इसके अलावा कारण सही है कि वित आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट पती द्वारा की जाती इसलिए आप्शन D राइट होगा अगला प्रश्ण है वित आयोग के संबन्ध में कौन से कथन सही दिये गए हैं पहला इस्टेटमेंट है से भारती वित संगवात के नियंतर का कारे करना होता है सेकेंड है इसमें एक अध्यक्ष और तीन से अन्य सदस्यों होते हैं थर्ड है आयोग के सदस्यों की योगिता का निर्धारं राष्ट पती द्वारा किया जाता है फोर्थ है इसका गठन सम्विधान के अनुच्छे 280 क्योग बंधों के तहत हुआ है इनमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है ये बताना है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पहला और चौथा स्टेटमेंट करेक्ट दिया गया है इसके अलावा इसमें एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य होते हैं इसलिए दूसरा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है हाँ पर तीन दिया गया था और आयों के सदस्यों की योगिता का निर्धाना संसत द्वारा किया जाता है इसलिए थर्ड स्टेटमेंट भी रॉंग है बाकी से भारती वित्य संगवाद के नियंतक का कारे करना होता है सही है और इसका गठन सम्विधान के अनुच्छे 280 क्योग बंधों के तहत हुआ है ये भी सही है अप्शन C लाइट होगा अगला प्रशन है भारती राष्टपती के वीटो का अधिकार निम लिखित में से किन-किन का सम्मिश्रण है पहला है पॉकेट वीटो सेकेंड है अप्सल्यूट वीटो थर्ड है सस्पेंसिव वीटो फोर्थ है कौलिफाइड वीटो इन में से किन किन कम समिश्रान है इसमें ये options दिये गए हैं इन options को देखते हुए आपको उत्तर देना है इसका right answer हो जाएगा option D इसमें pocket veto, absolute veto और suspensive veto आता है option D correct होगा अगला प्रशन है राश्पती और मंती परिसत के मध्य वर्तमान संबंध निम लिखित में से किस अधनियम के उबंधों से सासित है option A है 42nd Amendment Act option B है 48th Amendment Act option C है 54th Amendment Act या 4D है 44th Amendment Act इसका right answer हो जाएगा option D 44th Amendment Act 445th question है छेती परिसत की स्थापना निम लिखित में से किस के द्वारा हुई option A सम्विधान के नुच्छे 263rd द्वारा option B है राजपुनरगठन अधिनियम द्वारा option C है छेती परिसत अधिनियम द्वारा या option D है भारत के राजपुपती के आदेश द्वारा इसका right answer option B राजपुनरगठन अधिनियम के द्वारा 446th question है निम लिखित कतनों में से कौन से कतन सही दिये गए हैं पहला कतन है संसत किसी कर में व्रधी कर सकती है second statement है संसत किसी कर में कटोती या कमी नहीं कर सकती है third है संसत किसी कर को समाप्त कर सकती है fourth है संसत किसी कर में व्रधी नहीं कर सकती fifth है संसत किसी कर में कमी कर सकती है इन में से कौन से कतन सही दिये गए हैं या आपको इन options के according बताना है इसका right answer हो जाएगा देखे इसमें जो 3rd, 4th और 5th तर था तो option B correct होगा संसत किसी कर को समाप्त कर सकती है लेकिन किसी कर में व्रधी नहीं कर सकती जबकि संसत किसी कर में कमी कर सकती है इसलिए option B right होगा अगले प्रश्में राश्पती और राजपाल को प्राप्त छमादान के अधिकार के मत अंतर के बारे में प्रश्न पूछा गया है कौन से कथन सही है राजपाल कोर्ट मार्शल द्वारा सुनाई गई सजा को माफ कर सकता है किन्तु राश्पती माफ नहीं कर सकते इन में से कौन से अंतर सही दिये गए है ये इस प्रश्ण में पूछा गया है और सही उत्तर हो जाएगा राश्ट पती म्नित्यु दंड को माफ कर सकते हैं लेकिन राजिपाल नहीं कर सकते अगला है राश्ट पती कोर्ट माशर्द द्वारा दी गई सज़ा माफ कर सकते हैं लेकिन राजिपाल नहीं कर सकता बाकि स्टेट्मेंट करेक्ट है B और D राइट है इसमें दूसरा और चौथा स्टेट्मेंट करेक्ट होने की वज़े से आप्शन भी करेक्ट होगा 448 कुशन है किसी विध्यक को राजिपाल द्वारा राश्ट पती के विचारार्थ सुरक्षित रखने के अधिकार के संबंध में निम्ण में से कौन से कथन सही दिये गए हैं पहला कथन इसका उलेक सम्विधान के अनुच्छे दोसों में है बी है राजिपाल की विवेका धिन सकती नहीं है सी है या विध्यक से उची नियायाले की स्थिती को खत्रा हो तो ऐसा करना अनिवारे है आप्शन डी है राजिपाल राजिविधाई का द्वारा पारित किसी विध्यक को रोगे रख सकता है इन में से कौन से कथन सही दिये गए हैं और इन options को देखते हुए उत्तर देना है इसका right answer हो जाएगा इसका उलेक सम्विधान के अनुच्छे दोसों में है और यदि विधेक से उच्छी नियाले की स्थिती को ख़तरा हो तो ऐसा करना अनिवारी हो जाता है option C correct है पहला और तीसरा statement correct दिया गया है जबकि दूसरा जो statement है incorrect है या राजिपाल की विवेका धिन सकती है और राजिपाल राजी विधाय का द्वारा पारित किसी विधेयक को रोके रख सकता है ये गलत दिया गया option D incorrect है अगला प्रशन है निमनी लिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है पहला है केंदी जाच विरो 1963 में B है विशेज पुलिस प्रतिष्ठान 1942 में C है ब्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1947 में D है केंदी सतरकिता आयोग 1964 में इसमें कौन सा option है जो correctly matched नहीं है ये बताना है इसका right answer हो जाएगा option B विशेज पुलिस प्रतिष्ठान 1942 में दिया गया है जबकि इसका right answer 1941 है अगला प्रशन देखते हैं इसमें एक और option गलत दिया गया है जो की भष्टाचार निवारण अधिनियम है इसका right answer 1988 होना चाहिए तो आपको ये दोनों देख नहीं है दोनों गलत दिये गये थी ये answer इसमें आप इसको सही कर लीजिएगा next question है निम्न लोग सेवाओं में से किन-किन का उलेक सम्विधान में है पहला है भारती प्रशाशनिक सेवा second है भारती बन सेवा third है भारती पुलिस सेवा fourth है अखिल भारती नियाईक सेवा और fifth है भारती विदेश सेवा इसका correct answer हो जाएगा भारती प्रशाशनिक सेवा भारती बन सेवा और भारती पुलिस सेवा इसका right answer हो जाएगा option B अगला प्रशन नीती आयोग से संबंदी थे प्रशन देखे इसका कथन दिया गया है नीती आयोग ना तो सामविधिक निकाय है और ना ही सामविधानी इसका कारण है इसकी स्थापना केदी मंति मंडल के कारी-कारी प्रिस्ताव द्वारा हुई थी इन कथन और कारण को देखते हुए नीचे जो सही उत्तर दिये गए हैं उनको बताना है चार आप्शन देखते हुए और इसका सही उत्तर हो जाएगा आप्शन A A और आज दोनों सही है और कारण A की सही व्याख्या भी कर रहा है अगला परशुल फिर से कथन और कारड का है कथन दिया गया भारती समिधान लगभग संघी प्रकर्टी का है इसका कारड है इसके माध्यम से केद सरकार को राजी सरकारों की अपेक्षा अधिक सकतियां प्रदान की गए है कथन और कारण को देखते हुए सही कूट का उत्तर देना है सही कूट बताना है कौन सा है कौन सा कोट सही दिया गया है इसका राइट आंसर हो जगा ऑप्शन ए कथन और कारण दोनों सही है और कारण कथन की सही व्याख्या करता है कि भारती सम्मिधान लगभख संघी प्रकरतिक है क्योंकि इसके माध्यम से केली सरकार को राजी सरकारों की अप्रेक्षा अधिक सक्तियां प्रेदान की गए है 453rd कोशन है इसमें कथन और कारट दोनों देखे और इनको देखके सही उत्तर का चैन कीजिए गतन दिया गया है मुखी मंत्री राजी सरकार के किसी मंत्री को बरखास्त कर सकता है इसका कारट दिया गया है क्योंकि मुखी मंत्री राजी मंत्री परिसत का प्रमुख होता है इसमें सही उत्तर बताना है इसका राइट आंसर हो जाएगा option D A गलत है किन्तु आठ सही दिया गया है अगला प्रशने निमने में से किसी आजिका का प्रावधान भारती सम्मिधान में नहीं किया गया है option A है प्रतिशेद, option B है परमादेश, option C है अधिकार प्रक्षा और option D है निसेधाग्या इसका राइट आंसर बताना है क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा इसका निसेधाग्या अर्थात इंजंक्शन जो है वो भारती सम्मिधान में नहीं दिया गया है अगला प्रशने उचि नियायाले से संबन्दित प्रमुख अनुच्छेदों के संबन्थ में विकल्प चुन करके बताना है कौन सा सही है? पहला है आर्टिकल टूहंडेट फिप्टीन इसमें बतायाग्या उचि नियायाले का गठन B है अनुचे 214 इसमें बताया गया उच्छी नियायायाले के नियुक्ति और नियुक्ति शर्ते C है अनुचे 219 इसके दोरा बताया जारा राष्ट पती दोरा कारवाहक मुख्य नियुक्ति जिसमें आर्टिकल 231 में दिया गया है दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक समान उच्छी नियायायाले की स्थापना चलिए एक एक करके सारे ओप्शन को देखते हैं पहला दिया गया है आर्टिकल 250 इसके अनुसार होता है उच्छ न्यायालेयों का अभिलेक न्यायाले होना तो पहला तो गलत हो गया और उच्छ न्यायाले का गठन दिया गया है यह हो जाएगा आर्टिकल 214 में तो यह सिमेश कर दीजे तो दूसरा भी गलत हो गया आर्टिकल 214 गलत दिया गया है ठीक है फिर आर्टिकल 219 के तहट उच्छी न्यायालेओं के न्यायदीसो द्वारा सपत हिया प्रतिग्यान होता है तो आर्टिकल 219 भी गलत दिया गया है तो बचा कौन सा चौथा वही सही हो जाएगा आर्टिकल 231 में 2 या 2 से अधिक राज किसी भी कोश्चन में डाउट है आप कमेंट करके पूश सकते हैं इसके अलावे इन कोश्चन की पीडिया प्राप्त करने के लिए आप इन वाट्सेप नंबर या फिर इन नंबर्स पे कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं अधर्वाइज आप स्टडी फोर सिविल सर्वि अगर वीडियो अच्छा लगा प्लीज लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब कीजे और लोगों को शेयर करते लिए ऐसे ही और कोश्चन के साथ मैं मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद